अगर आपका फोन पानी में चला जाए तो क्या करें? या किसी वज़े से फोन के अंदर पानी चला गया और फोन बंद हो गया, देमेज हो गया तो क्या करें? या फोन पानी में गिरने के कारण बंद हो जाता है, देमेज हो जाता है, तो फोन को घर पर कैसे रिपेर कर सकते हैं, अपने फोन को घर पर कैसे फिक कर सकते हैं? इसी तरह के अनेकों सवालों के जवाब आपको हमारी इस वीडियो में मिलने वाले हैं तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं दोस्तों सुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिज कर लीजिए और साथ में लगा घंटी का बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे हैं तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं दोस्तों वाटर से डेमेज फोन की रिपेरिंग बहुत ही आसान है इसे आप घर पर भी कर सकते हैं अगर आपका फोन पानी में चला गया है तो परिशान मत होईए इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा जिनको फालो करते हुए आप वाटर से डेमेज फोन को बड़ी आसानी से घर पर ही ठीक कर सकते हैं तिप्स नमबर एक दोस्तो अगर आपका फोन पानी में चला गया है या पानी फोन के अंदर चला गया है तो इस सिच्वेशन में सबसे पहले आप फोन की बैंटर निकाल दें और सिम कार और मेमिर कार को भी फोन से निकाल कर अलग कर दें अगर आपका phone नोन रिमूवल बैंट्री वाला phone है जिसकी बैंट्री निकाली नहीं जा सकती और वह phone पानी में चला गया है तो इस situation में आप phone को तुरंट switch off कर दें और phone का sim card और memory card को निकाल का phone से अलग कर दें टिप्स नमबर दो दोस्तो अगर आपका phone पानी में गिर जाने के बाद अपने आप switch आप हो गया है या बंद हो गया है तो phone को आन मत करें उसे बंद ही रहने दें सबसे ज़्यादा गल्पी हम यही पर करते हैं ज़्यादा तर लोग पानी में गिरने के बाद बंद हुए फोन को आउन कर देते हैं और इसी कारण 90% फोन डैड हो जाते हैं दोस्तो आप सब जानते हैं हमारे फोन में जो बैटरी होती है उसमें positive और negative current और अर्थ दोनों होते हैं और इसी current और अर्थ से हमारा फोन चलता है पानी में भीगे फोन को जब हम आउन करते हैं तो बैटरी से current और अर्थ फोन में जाता है फोन के पास में पानी होने के करण current और अर्थ शॉर्ट हो जाता है और हमारा फोन पुरी तरह से डैड हो जाता है तो दोस्तो पानी में भीगे फोन को भूल कर भी आउन ना करें टिप्स नमबर तीन फोन की बैटरी सिम, मेमोरी काड अन्य सभी पार्ट्स को एक श्चिल की थाली में रख कर तीन से चार घंटे के लिए धूप में रख दें यह सबसे आसान तरीका है फोन के अंदर गई पानी को रिमूव करने का तीन से चार घंटे में आपका फोन पुरी तरह से सूख जाएगा सुरज की धूप से खाली गरम हो जाने के करन फोन को पुरी हिट मिलेगी और आपका फोन पुरी तरह सूख जाएगा और चलने के लाइफ हो जाएगा टिप्स नमबर चार होटगन या अन्य हिट देने वाले किसी भी उपकरन का इस्तमाल ना करें इससे आपका फोन डैल हो सकता है आपके फोन की बोड़ी जो पलास्टिक की बनी होती है वैखराब हो सकती है दोस्तों सबसे सेफ तरीका यही है आप फोन को अस्टिल की थाली या अन्य अस्टिल के किसी बरतन में रखकर धूप में रखें और उसे तीन से चार गंटे सुकाएं और इस तरह आपका फोन सेफ भी रहेगा और आपका फोन ठीक हो जाएगा टिप्स नमबर पाँच फोन को सुकाने के बाद अब फोन में चार्जर लगा कर देखें एक दो मिनिट इन्तजार करें और देखें अगर आपका फोन हिट नहीं हो रहा है गरम नहीं हो रहा है तब इसमें बैंटरी लगाएं थोड़ा इन्तजार करें थोड़ी देर बाद फोन चार्जिंग होना चालू हो जाएगा अब आपका फोन पुरी तरह तैयार है अब आप अमना SIM कार डाल सकते हैं, ममरी कार डाल सकते हैं